Namskar dosto, main mandeep sharma aapka tech में स्वागत करता हूं। दोस्तों, आप में से ना जाने कितने जब आप अपने Instagram account पर two-factor authentication वाली सेटिंग को इनेबल करते हैं तो एक गलती हमेशा कर देते हैं, जो गलती आपके Instagram account के लिए बहुत बड़ी हो सकती है। इससे आप अपने Instagram account को भी खो सकते हैं। तो यदि आप भी जानना चाहते हैं कि जब आप अपने Instagram account पर two-factor authentication वाली सेटिंग को enable करते हैं तो आप क्या गलती कर सकते हैं, या फिर आप में से ना जाने कितनों ने वह गलती की होगी जो गलती बहुत बड़ी हो सकती है। उससे पहले दोस्तों मैं आपको थोड़ा सा बता देता हूं कि two-factor authentication वाली सेटिंग क्या होती है। दोस्तों, जब आप अपने Instagram account पर two-factor authentication वाली सेटिंग को enable कर देते हैं तो आपके Instagram account को यदि कोई और आपकी बिना मर्जी के लॉगिन करने की कोशिश करता है तो आपके पास आपके मोबाइल नंबर पर, यदि आप अपने मोबाइल नंबर को वहां पर सेलेक्ट करते हैं तो आपके मोबाइल नंबर पर एक कोड आता है, जिस कोड के बिना वह बंदा आपके Instagram account को लॉगिन नहीं कर सकता है। यानी इससे आपका Instagram account हैक होने से बचता है। तो दोस्तों, यदि आप इसके बारे में भी नहीं जानते हैं कि कैसे Instagram account पर हम two-factor authentication वाली सेटिंग को enable कर सकते हैं, तो इस वीडियो में मैं आपको यह भी बताने वाला हूं कि कैसे आप अपने Instagram account पर two-factor authentication वाली सेटिंग को enable कर सकते हैं। और साथ ही साथ मैं आपको यह भी बताऊंगा वीडियो के लास्ट में कि आप two-factor authentication वाली सेटिंग को enable करते समय क्या गलती कर सकते हैं और क्या गलती कितनों ने की होगी, जो गलती बहुत बड़ी हो सकती है आपके Instagram account के लिए। तो दोस्तों, इन सब के बारे में जानने के लिए आपको चलना होगा मेरे मोबाइल की स्क्रीन पर। दोस्तों, मोबाइल की स्क्रीन पर जाने से पहले मैं हमेशा की तरह आपसे एक बात ज़रूर कहना चाहूँगा, यदि आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो इस चैनल को नीचे लाल वाले सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन दबाकर ऑल पर भी क्लिक कर दें, ताकि जब भी इस चैनल पर मेरी कोई नई वीडियो अपलोड हो तो उस वीडियो की नोटिफिकेशन पहुंचे सबसे पहले आपके पास। तो चलिए सबसे पहले जानते हैं कि कैसे आप अपने Instagram account पर two-factor authentication वाली सेटिंग को enable कर सकते हैं। तो इसके लिए आपको आ जाना है अपने Instagram account पर। दोस्तों, मैंने ये न्यू Instagram account बनाया है आपको बताने के लिए। यदि आप मुझे Instagram पर फॉलो करना चाहते हैं तो दोस्तों वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक मिल जाएगा, आप मुझे फॉलो कर सकते हैं और फॉलो करके यदि आपका कोई क्वेश्चन है तो वहां पर मुझे डीएम कर सकते हैं, उसका रिप्लाई आपको जल्द से जल्द मिल जाता है। तो दोस्तों, अपने Instagram account पर आने के बाद आपको अपने प्रोफाइल के ऑप्शन पर क्लिक करना है। प्रोफाइल पर आने के बाद ऊपर आपको थ्री लाइन का ऑप्शन मिलेगा, आपको इस पर क्लिक करना है। थ्री लाइन के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद आपको सेटिंग्स पर क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों आपको एक ऑप्शन मिलता है सिक्योरिटी का, आपको इस सिक्योरिटी वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको सिक्योरिटी चेकअप के ऑप्शन पर क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको मिल जाएगा two-factor authentication, तो आपको इस पर क्लिक कर देना है। दोस्तों, इस पर क्लिक करने के बाद आपको गेट स्टार्टेड के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है।
उसके बाद दोस्तों आपको ये देखिए यहाँ पर टेक्स्ट मैसेज का ऑप्शन सेलेक्ट करना है। यदि आप चाहते हैं कि आपके मोबाइल नंबर पर कोड आए जब भी आपके Instagram account को कोई और लॉगिन करे और उस कोड के बिना कोई और आपके Instagram account को लॉगिन ना कर पाए, तो आपको इस पर क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों आपने जो मोबाइल नंबर अपने Instagram account में ऐड किया हुआ होगा तो यहाँ पर उस नंबर पर आपके पास एक कोड आएगा। यहाँ पर छः अंकों का कोड वह आएगा और उस कोड को यहाँ पर आपको डाल देना है। तो ये देखिए मेरे पास यहाँ पर कोड आ चुका है। अब मैं इस कोड को वहाँ पर डाल देता हूँ। यहाँ से कॉपी करता हूँ मैं इस कोड को। कॉपी करने के बाद यहाँ पर मैं इसको पेस्ट कर देता हूँ। उसके बाद दोस्तों आपको नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद आपको नीचे ये देखिए डन के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। दोस्तों डन के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद आप इस तरह के पेज पर आ जाते हैं और यहाँ पर recovery codes आपको मिलते हैं ये वाले। दोस्तों जो भी बंदे Instagram account पर अपने Instagram account पर two-factor authentication वाली सेटिंग को इनेबल करते हैं तो यहाँ पर जो कोड उनको मिलते हैं ये वाले कोड, तो वह बंदे इन कोड को सेव करके नहीं रखते हैं, यानी इनका स्क्रीनशॉट खींचकर अपने पास नहीं रखते हैं। और यही वो सबसे बड़ी गलती है जो गलती हमेशा कोई ना कोई कर देता है। यानी जाने कितनों ने ये गलती की होगी और जाने कितने यदि इस वीडियो को नहीं देख रहे हैं आगे करने वाले हैं। दोस्तों यदि आप इन कोड को सेव करके नहीं रखते हैं, इनका स्क्रीनशॉट खींचकर आप नहीं रखते हैं और किसी कारण से आपने जो मोबाइल नंबर यहाँ पर दिया है उस मोबाइल नंबर को आप खो देते हैं, आपका मोबाइल नंबर वह बंद हो जाता है, तो दोस्तों आप अपने Instagram account को रिकवर नहीं कर पाएंगे। काफ़ी मुश्किल हो जाएगा अपने Instagram account को रिकवर करना। और यदि आप इन कोड का स्क्रीनशॉट खींचकर रखते हैं और आप अपने मोबाइल नंबर को खो देते हैं जो मोबाइल यहाँ पर आपने ऐड किया हुआ है, तो दोस्तों आप इन कोड की मदद से बड़ी आसानी से अपने Instagram account को फिर से लॉगिन कर पाएंगे और रिकवर कर पाएंगे। तो दोस्तों जब भी आप अपने Instagram account पर two-factor authentication वाली सेटिंग को इनेबल करें तो इन कोड का आपको स्क्रीनशॉट खींचकर जरूर रखना है, ये बहुत ही काम आने वाले हैं। यदि आप नहीं करते हैं तो आप अपने Instagram account को खो सकते हैं। तो दोस्तों यह वीडियो यहीं पर समाप्त होती है। मैं उम्मीद करता हूं कि आपको यह वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं कि आपको यह वीडियो कैसी लगी। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं एक और नई शानदार वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।